सलमान खान बॉलिवुड के दबंग और लॉरेंच बिश्च्नोई एक ऐसा गैंगस्टर जिसने सलमान को खत्म करने की कसम खाई है लेकिन सवाल यह है आखिर ऐसा क्या हुआ था कि ये दोनों आमने सामने आ गए क्या सलमान खान की जिंदगी सच में खत्रे में है? आईए जानते हैं इस कहानी का हर वो पहलू जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे साल 1998 राजस्थान के काले हिरन शिकार केस में सल्मान खान का नाम सामने आया वो वक्त जब लोग उन्हें सिर्फ एक अभिनेता के रूप में जानते थे लेकिन इस घटना ने उनकी जिन्दगी को हमेशा के लिए बदल दिया शिकार में मारे गए काले हिरन को बिशनोई समाज अपने धर्म से जोड़ता है और यहीं से इस कहानी की असली शुरुआत होती है लोरेन्स बिशनोई जो उसी बिशनोई समाज से तालुक रखता है उसे इस घटना ने गुस्से से भर दिया उसने खुले आम ऐलान किया कि सल्मान खान की हत्या करेगा और उसकी ये धमकी महस बातों तक सीमित नहीं रही सालों तक सल्मान खान को जान से मारने की धंकिया मिलती रही और धीरे धीरे यह मामला इतना गंभीर हो गया कि सल्मान को पुलिस सुरक्षा देनी पड़ी लेकिन क्या ये सिर्फ धंकिया है या लॉरेंस सच में सल्मान को नुकसान पहुंचाने के करीब है पुलिस ने कई बार लॉरेंस के गैंग से जुड़े लोगों को गिरफतार किया जिनके पास सल्मान खान के उपर हमला करने की योजना थी ये लड़ाई सिर्फ अदालतों में नहीं सल्मान की जिंदगी और मौत के बीच चल रही है अब सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि क्या सल्मान खान कभी लॉरेंस बिशनोई के इस खूनी इरादे से बाहर निकल पाएंगे या ये संघर्ष अभी जारी रहेगी जवाब जाने के लिए हमसे जुड़े रहे और इस कहानी के अगले पहलू को देखना न भूले